प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हमारे जीवन में जोड़ दिया। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। और आज का संदेश जो है वो रोमियो की पुस्तक उसका दस अध्याय और उसके सत्रह पद पर है। इसका जो भेद है वो आज जानेंगे हम लोग। यहाँ लिखा है, सो विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है। बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश है ये। थोड़ी देर रुककर आप इस, इसे ज़रूर सुनिए और इसे शेयर भी कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण शिक्षा है आज की विश्वास के विषय में। विश्वास और वचन दो चीज़ें लिखी हैं इसमें। सो विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है। इसमें क्या बातें हैं, क्या कहना चाहते हैं संत पौलुस इस वचन के द्वारा, आज इस विषय पर हम बातचीत करेंगे। Praise the Lord. और आज का जो सवाल है ट्रू पल्स में वो है कि यीशु के जन्म की भविष्यवाणी कहाँ लिखी है, कौन सी पुस्तक है पुराने नियम की जहाँ पर प्रभु यीशु मसीह के जन्म की भविष्यवाणी लिखी है। बता सकते हैं आप? पता है आपको तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए और आज के वीडियो का लिंक वहाँ पर आपको मिलेगा, ऊपर ही है, क्लिक कीजिए और जान लीजिए कि वो कहाँ लिखा है। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। Praise the Lord. तो आइए एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के इस वचन को मैं शुरू करूंगा। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, हम तेरा धन्यवाद देते हैं प्रभु आज का दिन दिखाने के लिए। विनती करता हूँ प्रभु जी, आज के इस वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिले दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बातें इस वचन में छिपी हैं वो हम पे प्रकट करना। प्रभु जी मैं विनती करता हूँ जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियों को अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर दे। प्रभु यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। Praise the Lord. तो आइए आज के इस अद्भुत संदेश को जो बाइबल से है, सच है, सच्चाई है और गहराई है, उसको हम जानेंगे। लिखा है रोमियो की पुस्तक उसका दस अध्याय सत्रह पद लिखा है कि सो विश्वास सुनने से, विश्वास, हम कैसे विश्वासी बनते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। ऐसे ही कोई विश्वासी नहीं बन जाता कि पैदा हुए, बड़े हुए और विश्वासी बन गए। ऐसा कोई भी विश्वासी नहीं मिलेगा आपको जिसने कहीं से कुछ सुना ना हो और उसका विश्वास ना बढ़ा हो।
विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है। मसीह के वचन से सुनेंगे तभी विश्वासी बनेंगे। और यहाँ पर कैसे विश्वासी बनते हैं सबसे पहले मैं वो आपको बताऊंगा, उसके बाद हम ये जानेंगे कि सुनने सुनने का अर्थ क्या है यहाँ पर। तो यहाँ पर लिखा है सो विश्वास सुनने से। बहुत बड़े बड़े सेमिनार आपने देखे होंगे, कन्वेंशन देखी होंगी, बड़े बड़े पास्टर लोग और जिनकी बड़ी बड़ी मिनिस्ट्री हैं, बहुत हज़ारों लाखों की तादाद में उनके पास कांग्रेगेशन है। उन लोगों की गवाहियाँ आप जब सुनेंगे तो आपके जीवन में एक ऐसी बात आएगी जो लगभग हर एक विश्वासी की गवाही में होती है, और वो है कि मैंने ये वचन वहाँ सुना तो उस वचन ने मेरे जीवन में काम किया और मेरा जीवन बदल गया। ऐसा ही होता है। एक छोटा सा किस्सा मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, सच्ची बात है ये। एक जगह कन्वेंशन हो रही थी और पार्क था कोई, वहाँ पर टेंट लगा था और पास्टर जी थे, प्रचार कर रहे थे। तो एक नॉन बिलीवर या नॉन क्रिश्चियन भी कह सकते हैं, वो आकर सबसे पीछे आकर बैठ गया। तो जब पास्टर जी ने प्रचार करना शुरू किया और बोलते गए बोलते गए बोलते गए, बहुत सारी बातें उन्होंने बताई, क्योंकि वो वचन जो था वो मनुष्य के जीवन से रिलेटेड था और वो ये बताया जा वहाँ पर ये बताया जा रहा था कि मनुष्य के अंदर जो बातें हैं वो शैतान की ओर से होती हैं, अगर वो उनसे छुटकारा पाना चाहते हैं तो उन्हें यीशु मसीह के पास आना पड़ेगा। फिर उन्होंने वो सारी बातें भी बताई जो मनुष्य के अंदर होती है, जो उनकी प्रवृत्ति होती है, नशा वगैरह जो कुछ भी है उन्होंने बताया, गाली गलौच, लड़ाई झगड़े, सारी बातें। उसके बाद क्या हुआ, जब उन्होंने वचन को समाप्त किया तो लोग उनसे प्रार्थना कराने के लिए वहाँ पर लाइन लगाकर जाने लगे, कुछ इस तरफ से कुछ इस तरफ से, और वो प्रार्थना कर रहे थे। आखिर में वो व्यक्ति भी वहाँ पर पहुँच गया और उसने पास्टर जी से हाथ मिलाया और फिर उनसे कहा कि मैं आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ। तो पास्टर जी ने कहा हाँ बोलिए, क्या बात है। उसने छूटते ये कहा कि मेरे जीवन के बारे में आपको किसने बताया? पास्टर जी हक्का बक्का रह गए कि मैं मुझे तो किसी ने नहीं बताया, मुझे तो जो वचन परमेश्वर ने दिया था मैंने वो प्रचार किया है। कह रहे नहीं, जो कुछ भी आपने यहाँ पर बोला है वो सारी बातें मेरे जीवन में हैं।
तब उस भाई ने घुटने के बल बैठकर अपने लिए प्रार्थना करवाई, पश्चाताप किया और उस भाई का जीवन बदल गया और वो एक पास्टर बना। मैं नाम नहीं बताऊंगा, ना ये बताऊंगा कि वो कहाँ के हैं, लेकिन ये सच्ची बात है, ऐसा ही हुआ और उस भाई का जीवन बदल गया और वो एक अच्छे पास्टर हैं, आज भी हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जब हम सुनते हैं, गौर से जब हम सुनते हैं, देखिए सभोपदेशक में लिखा है, कई बार क्या होता है कि हम लोग जब चर्च में जाते हैं तो हम बहुत से लोग पीछे बैठ जाते हैं जाकर और मोबाइल लेकर बैठ जाते हैं और उसे स्क्रॉल करते रहते हैं, देखते हैं रील वगैरह, व्हाट्सएप पर मैसेज भी आते हैं, बहुत कुछ, फेसबुक भी, अब तो बहुत सारी चीज़ें फ़ोन में आ गई हैं, वो देखते रहते हैं वीडियोज़ वगैरह। वचन चल रहा है लेकिन वचन पर ध्यान नहीं है। बच्चे इधर उधर भाग रहे हैं, उनको देख रहे हैं, कौन आ रहा है कौन जा रहा है उनको देख रहे हैं, लेकिन वचन पर उनका फोकस नहीं है। तो फिर विश्वासी कैसे बनेंगे? हमें कैसे वचन को सुनना है? आइए सभोपदेशक की पुस्तक देखेंगे और उसका 5 अध्याय और उसका पहला पद लिखा, जब तू परमेश्वर के भवन में जाए, जब तू परमेश्वर के भवन में जाए तब सावधानी से चलना, सुनने के लिए समीप जाना मूर्खों के बलिदान चढ़ाने से अच्छा है, क्योंकि वे नहीं जानते कि वो बुरा करते हैं। मूर्ख हैं जो लोग आकर बलिदान चढ़ा देते हैं, चंदा दे देते हैं, दसमांश दे देते हैं, निज भेंटे दे देते हैं, मंथली दे देते हैं, जो भी उनका जो होता है जो कुछ भी, वो सब अपना कर्जा सा उतार के चले जाते हैं और सोचते हैं कि हमने बहुत बड़ा काम कर दिया। लेकिन तारीफ़ किसकी होती है? जो बिल्कुल सावधानी से परमेश्वर के वचन को सुनता है। यहाँ पर स्पष्ट रीति से लिखा है सुलेमान ने कि जब तू परमेश्वर के भवन में जाए तो सावधानी से चलना, सुनने के लिए समीप जाना है। जब हम आगे बैठेंगे हमारी दृष्टि पास्टर जी की तरफ होगी और जो वो बोल रहे होंगे वो हमारे कानों में जाएगा। तो इसलिए संत पौलुस ने क्या कहा, विश्वास सुनने से है। तो जब हम सुनते हैं तभी हम विश्वास में बढ़ते हैं आगे। बहुत सारी गवाहियाँ होंगी आपके जीवन में, आपके जीवन में भी होगा कि आपने कहीं से वचन सुना और आपके जीवन में काम हुआ, आपका जीवन बदल गया। अगर ऐसा आपके जीवन में हुआ है तो अभी कमेंट सेक्शन में लिखिए कि हाँ हाँ सर, हाँ पास्टर जी, मेरे जीवन में भी ऐसा हुआ है। मैंने किसी कन्वेंशन में, मैंने किसी सभा में, मैंने किसी सेमिनार में, मैंने चर्च में ये वचन सुना और वहीं से मेरा जीवन बदल गया, वहीं से मैं विश्वासी बन गया, वहीं से मैं विश्वासी बन गई। तो लिखा है रोमियो 10 अध्याय और उसके 17 पद में, सो विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से। अब दूसरी चीज़ हम देखेंगे, यह लिखा है कि सुनना मसीह के वचन से। बहुत बार क्या होता है कि हम आ, वचन को जब पढ़ते हैं घर में तो मन मन में पढ़ते हैं, हमारे होंठ तो हिलते हैं लेकिन आवाज़ नहीं निकलती। मैं आप, आज आपको एक बात बताना चाहता हूँ। अगर आप ऐसी जगह रहते हैं कि जहाँ पर आपको, आपका विरोध हो रहा है कि आप ज़ोर ज़ोर से बाइबल पढ़ते हैं या गाने गाते हैं, तो आपको करना क्या है, आप कमरा बंद कर लीजिए, अपना रूम बंद कर लीजिए और बैठ जाइए, घुटने के बल बैठिए। अगर नहीं बैठा जाता तो चेयर पर बैठ जाइए, एक सुरक्षित स्थान पर बैठिए और बाइबल खोलिए और ज़ोर ज़ोर से पढ़िए। ऐसे पढ़िए कि आपकी आवाज़ आपके कानों में जाए। जब आपकी आवाज़ आपके कानों में जाएगी, वो वचन आपके कानों में जाएगा, आपका विश्वास ग्रोथ करता चला जाएगा। आप विश्वास में परिपक्व होते चले जाएंगे, क्योंकि विश्वास सुनने से है और सुनना मसीह के वचन से है। देखिए, ये है वो मसीह का वचन। इसके सुनने से ही हम विश्वासी बनते हैं। जब हम इसको खोलते हैं, जब हम वचन को खोलते हैं इस प्रकार से, और जब हम इसे पढ़ते हैं, ज़ोर ज़ोर से पढ़िए ताकि वो बात जो आप पढ़ रहे हैं, वचन आपके कानों में जाए, आपके कानों में जाए, ताकि आपका विश्वास बढ़े और आप एक विश्वासी, पक्के विश्वासी बन जाए। आप अंदर एक अद्भुत अद्भुत तरह की एक शक्ति महसूस करेंगे। आपको लगेगा कि आज मैंने बहुत कुछ पा लिया है। करके देखिए, एक प्रैक्टिस है। आपको क्या करना है, घुटने के बल बैठकर या कैसी भी बैठकर आपको वचन पढ़ते समय इतनी ज़ोर से पढ़ना है कि आपकी आवाज़ आपके कानों में जाए, आप सुने, क्योंकि यहाँ स्पष्ट रीति से लिखा है कि विश्वास सुनने से, चाहे कोई और सुना रहा हो या हमारी खुद की आवाज़ हमारे कानों में जा रही हो, सुनना वचन ही है। कथा कहानियाँ नहीं, सीरियल्स नहीं। आजकल तो वेब सीरीज चल रही हैं, उसमें गंदगी भी है, लोग उसे भी देखते हैं और बहुत समय उसमें लगा देते हैं, पूरी सीरीज एक ही दिन में ख़त्म कर देते हैं। तो उनसे नहीं, विश्वासी हम उनसे नहीं बनेंगे। विश्वासी हम वेब सीरीज़ देखने से नहीं बनेंगे, विश्वासी हम सीरियल्स देखने से नहीं बनेंगे, विश्वासी हम जो कॉमेडी शो आ रहे हैं उनको देखने से नहीं बनेंगे। विश्वासी हम बनेंगे वचन को सुनने से, क्योंकि विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है। तो चाहे हम कहीं से भी सुने, बहुत सारी वीडियोज़ आते हैं यूट्यूब पर, बहुत सारे पास्टर हैं जो प्रतिदिन वीडियो डालते हैं अपना, मैं भी प्रतिदिन ही डालता हूँ, तो आप सुनिए। बहुत सारे चैनल हैं जो परमेश्वर के वचन को प्रीच करते हैं, जहाँ पर लोग परमेश्वर के वचन को प्रीच करते हैं, वो सुनिए।
और नहीं तो खुद पढ़िए और अपनी आवाज़ को सुनिए, उन वचनों को सुनिए जो आप पढ़ रहे हैं। जब वो बातें कानों में जाएंगी तो हमारे अंदर एक स्फूर्ति, एक ताकत, एक सामर्थ्य आएगी परमेश्वर की, क्योंकि परमेश्वर के वचन में ही सामर्थ्य है। परमेश्वर का वचन हमें हमारे जीवन को बदल देता है। प्रार्थनाएं तो प्रार्थनाएं जो हम करते हैं वो परिस्थितियां बदलती हैं, लेकिन वचन हमारे जीवन को बदल देता है। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइएगा, मुझसे बातचीत कीजिए और इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। Praise the Lord. True Pearls में आज का सवाल है कि यीशु के जन्म की भविष्यवाणी कौन सी पुस्तक में कहाँ पर लिखी है? जानते हैं तो लिख दीजिए, अगर नहीं तो डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को क्लिक कीजिए और जान लीजिए कि कहाँ लिखी है। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और वचन को ऐसा पढ़िए कि आप उसे पढ़ते समय सुन भी सकें। Praise the Lord.